Hello Friends, आज हम बनाएंगे एकदम चटपटा और टेस्टी नाश्ता। इसे खाने के बाद से आप मार्केट का समोसा और कचौरी भी खाना भूल जाएंगे। बहुत ही बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि तीन उबले हुए आलू लेंगे और इसको इस तरीके से मैशर से अच्छे से मैश कर देंगे। आप चाहें तो हाथ से भी बढ़िया से इसको मैश करके ले सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे आलू जो है अच्छे से मैश हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे इसमें। और फिर हम डालेंगे इसमें खूब ढेर सारी धनिया की पत्तियाँ। तो आजकल सर्दियों में खूब बढ़िया बढ़िया धनिया की पत्ती आ रही है और इससे नाश्ते में भी बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। कूटी हुई लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच। आधे चम्मच ही हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो मसाले आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं, जैसा भी मसाला आप तेज़ या कम खाते हैं ना उस हिसाब से डाल सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें चाट मसाला, जिससे कि बढ़िया चटपटा फ्लेवर आएगा। और फिर इन सारी चीज़ों को हम आलू में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ आलू में सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गई हैं। आप चाहें तो हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं, मैंने चम्मच से मिक्स कर लिया है। आप इस रेसिपी को कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए सब चीज़ें मिक्स हो गई। तो हम अगली तैयारी करते हैं। अब हम एक दूसरे बाउल में लेंगे डेढ़ कप गेहूं का आटा। तो आप यहाँ पे चाहें तो गेहूं के आटे की जगह पे मैदा भी ले सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा हेल्दी वे में बनाएंगे तो गेहूं का आटा लेंगे। आधी छोटी चम्मच डालेंगे इसमें नमक और आधी छोटी चम्मच डालेंगे काली कलौंजी। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसको एक बढ़िया सा पतला घोल तैयार करना है। तो ये देखिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मिक्स करते जाएंगे ताकि इसमें कोई भी गुठलियाँ ना पड़ें। तो यहाँ पे मैंने आधा गिलास पानी लिया था और टोटल आधा गिलास पानी डाल दिया है। तो अभी मिक्स करके देख लेते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई गुठली ना रह जाए। तो ये घोल जो है इस तरीके का तैयार हुआ है। तो बस अभी इसको रखते हैं साइड में। और अब हमें चाहिए गूँथा हुआ आटा। तो यहाँ पे मेरे पास ना गूँथा हुआ आटा बचा हुआ है, रोटी बनाई थी उसमें से बच गया है, तो मैं यहाँ पे इसी को यूज कर लूँगी। तो आपके पास बचा हुआ आटा हो उसको ले सकते हैं या फिर ताज़े आटे को थोड़ा सा गूँथ के ले सकते हैं। तो ये देखिए इस आटे को थोड़ा सा हाथ से मसल के अच्छे से सॉफ्ट कर लेंगे और इसको एक बढ़िया सी लोई बना लेंगे। तो जितना हम रोटी का लोई लेते हैं ना उससे थोड़ा बड़ा लेना है हमें इसको। और ये देखिए इस तरीके से इसको हम कर लेंगे और फिर इस पे हम डालेंगे थोड़ा सा सूखा आटा। तो चारों तरफ से इसमें सूखा आटा लगा के इसको बेलेंगे।
तो बस जैसे आप नॉर्मल सी रोटी बनाते हैं ना, बेलते हैं, उसी तरीके से हमें इसको बेल लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने रोटी को बेल लिया है और इसको थोड़ा बड़ा सा बेलना है। और ये देखिए मतलब बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है, बहुत पतला भी नहीं रखना है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने आलू वाली स्टफिंग तैयार करी थी उसको इसके ऊपर लगाएंगे। तो इस तरीके से थोड़ा सा आलू दो तीन चम्मच रख के और चारों तरफ से अच्छे से फैलाएंगे। तो आप अपने हिसाब से आलू की स्टफिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं इसमें, पर ज़्यादा ज़्यादा आलू लगाएंगे तो नाश्ता जो है बहुत ही बढ़िया चटपटा बनेगा। तो ये देखिए यहाँ पे आलू जो है चारों तरफ अच्छे से फैला लिया है, ज़्यादा साइडों में बिल्कुल नहीं लगाया, हल्का हल्का किनारों से छोड़ दिया है मैंने। अब देखिए अब क्या करेंगे कि इसको इस तरीके से अच्छे से रोल करेंगे। तो बिल्कुल बढ़िया सा दबाते हुए रोल करना है, ज़्यादा फैलाना नहीं है, ज़्यादा इसमें हवा नहीं घुसनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरीके से बढ़िया सा रोल कर लेंगे इसको। तो ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा घुमा देंगे ना तो ये जो लास्ट वाला पार्ट है इसमें चिपक जाएगा। और ये जो साइड वाला पार्ट है इसको इस तरीके से इसमें हम बंद कर देंगे, थोड़ा सा अंदर घुमाते हुए, तो ये भी अच्छे से इसमें बंद हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे कि एक चाकू लेंगे और उससे इस तरीके से पतले पतले पीसेज में इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से कट होके ना बहुत ही अच्छे अच्छे पीसेज बन जाएंगे इसके। ये देखिए यहाँ पे कितना अच्छा लग रहा है देख के, इसमें बढ़िया सा आलू का स्टफिंग वाला रोल दिख रहा है ये। तो बस इसी तरीके से हम क्या करेंगे ना कि सारे पीसेज को कट करके और ऐसे ही तैयार कर लेंगे। तो ये यहाँ पे सारे पीसेज कट करके मैंने रेडी कर लिए हैं। ये देखिए इस तरीके से थोड़ा सा हाथों से इसको सेट कर देंगे तो ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ है इस तरीके से। अब हमने जो आटे का घोल बनाया था उसको ले लेंगे, एक बार चला देंगे ताकि आटा जो है नीचे बैठ जाता है। तो ये देखिए ये जो पीसेज हमने बनाए हैं नाश्ते के उसको एक एक लेके इसमें डिप करेंगे और फिर इसको हम फ्राई करेंगे। तो चलिए चलते हैं हम गैस की तरफ। इधर एक फ्राई पैन में तेल रख दिया है मैंने गर्म होने को। तो अब हम क्या करेंगे, इस नाश्ते को एक एक करके इसमें हम डिप करेंगे और इसमें तेल में डालते जाएंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे हमें नहीं बनाना है वरना ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पे इसको हम अच्छे से सेकेंगे और तुरंत बिल्कुल भी नहीं पलटेंगे, इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, सेकने देते हैं। अब यहाँ इसे सेकते हुए एक से डेढ़ मिनट हो चुका है। तो अब हम इसको पलट देंगे और ये देखिए एक तरफ से कितना बढ़िया सा कलर आ गया है, सिक गया है हल्का हल्का सा। अब इसको हम दूसरी तरफ से पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी छोड़ देंगे, थोड़ी देर के लिए पकने देंगे।
और थोड़ी देर के बाद से ये देखिए हम फिर से पलट देते हैं तो ये नाश्ता जो है बहुत बढ़िया सीख गया है। तो अब दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सीख गया है, हमने बढ़िया से पलटा के सेक लिया है। तो बस लास्ट में अब क्या करेंगे कि गैस के फ्लेम हाई करके और इसको दोनों तरफ से अलट पलट के बढ़िया सा क्रिस्पी करके सेक लेंगे। और फिर जब ये दोनों तरफ से बढ़िया क्रिस्पी हो जाएगा तो हम इसको तेल से बाहर निकाल लेंगे। तो देखा आपने, हमने झटपट से कितना बढ़िया कितना टेस्टी नाश्ता घर पे बना लिया है, वो भी एकदम हेल्दी तरीके से। तो ये देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, अंदर से कितना बढ़िया आलू की स्टफिंग हुई है, एकदम लच्छेदार पराठे जैसा लग रहा है आपको देख के। तो ये नाश्ता बच्चे से लेके बड़ों तक सबको बहुत पसंद आता है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं ऐसी नई मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।